साजीस बभू तूने मेरी बेटी का माईके आना बंद किया है देखना तू भी एक दिन अपने माईके को तरसेगी तुझे मेरी हाय लगेगी आज ये सब्द मधू के कानों में गूज रहे थे जब से उसकी भावी ने उसे उसके माईके से निकाला है तब से बस यही सब्द हाथोड़ी की तरह उसके दिल और दिमाग में जोड़ जोड़ से लग रहे थे एक पल भी यकिन हो नहीं पा रहा था कि उसके भाईया ने भी उसे रोपने की कोशिस तक नहीं की कहीं वो प्रोपर्टी में से हिसा ना मांग ले इसलिए दोनों भाई बहें चुप रहे गए अज उनकी चुपी ने यह सब्द या तिला दिया वो तो इस बात को कप कप भूल भी गई थी या यूं कहें कि उसे तो इस बात पर कभी ध्यान भी नहीं दिया था उस समय भी नहीं जब सास ने मरते समय उसे ये सब्द कहें थे पर आज तो उसके मायके में हुआ उसके बाद आपने आप ही अपनी सास के कहें वो सब्द उसे यान आ गए दरवाजा खोल कर घर में प्रवेश किया ही था कि सामने अपनी सास की तसबीर को देख कर वो वही दरवाजे पर फिठिक गए आपने आप ही आखों में से आसु बहने लग गए आज अपनी आप ही अहसास हो गया कि एक मा का दिल दुखा कर उसकी हाय लेकर उसने क्या हासिल किया है जब वो साधी होकर इस घर में आई थी कब एक बड़ा ही खुसहाल परिवार मिला था उसे घर में ज़्यादा लोग नहीं थे पर जो भी थे वो भी हसमुक सोभाव के थे शास स्यामा जी पती मयंक और एक साधी सुदा नंद गरिमा जो पंदरा बीस दिन में ही एक बार माय की ती चक्कर लगा जाती थी पर मधू तो उन दो लोगों के परिवार में भी खुद को अरजिस्ट नहीं कर पाए वो तो ससुराल में अपना एक छत्र राच चैती थी जो सास के रहते तो संभू नहीं था उसे अपनी नंद गरिमा का आना बिलकुल अच्छा नहीं लगता था गरिमा के ससुराल की आर्थिक इस्थिती अच्छी नहीं थी इसलिए मधू को लगता की गरिमा तो यहां जब भी आती है कुछ न कुछ लेने के लिए ही आती है मेरा पती तो अकेले कमाने वाला है वो कब तक कोलू के बेल की तरह इंसा घर भरता रहेगा उपर से कहीं ऐसा ना हो की अपनी बेटी की इस्थिती को देखते हुए सासु मा अपना सब कुछ बेटी को ही दे ले बस उसके मन में यही पाप घर कर गया था इसलिए जब भी गरिमा ससुराल से माय के आती तो मधू पूरे दिन मुझ फुला कर रहती ना हस्ती ना मुस्कुराती और ना ही ठीक से उससे बात करती यहां तक की अपना काम मिट्टा कर करके जाके अपने कमरे में बेट जाती लेकिन जब गरिमा वापस अपने ससुराल रवाना हो जाती उस समय जरूर बाहर आकर खड़ी हो जाती यह देखने के लिए की स्यामा जी गरिमा को क्या क्या दे रही है एक दो बार तो गरिमा ने उसे बात करने की कोशिस भी की पर मधु ने चबाब तक नहीं दिया तो गरिमा अपने आप आती और अपनी मा से मिल कर चली जाती पर इतना तो गरिमा को भी समझ में आने लगा था धीरे धीरे मधु मैंग के कान में भरने लगी लेकिन मैंग तो हस कर उसकी बात को टाल देता था जब मधु ने देखा कि मैंग पर उसकी बात का कोई असर नहीं हो रहा है तो उससे अपना दूसरा तरीका अपनाया अब जब भी गरिमा माईके से आती तो उसके जाने के बाद मधुधू मयंग के सामने रोना सुरू कर देती और हमेशा बहाना ये बनाती कि मेरी तानी चीज गुम हो गई है जरूर गरिमा जिजी लेकर गई होंगे मैं एक मधू को बहुत समझाता लेकिन वो थीकी समझने का नाम ही नहीं लेती कहती है ना जब बार बार एक ही बात कहुई जाओ तो कुछ तो असर होता ही है यही हाल अब मयंग का होने लगा था वो धीरे धीरे मधू की बातों में आने लगा था उसे भी लगने लगा था कि गरिमा के आने के बाद ही क्यों सामान गायब होता है क्या सच मुछी गरिमा सामान उठा कर तो नहीं ले जाती सब का कीरा धीरे धीरे कुल गुलाने लग गया था लेकिन ये कीरा उस दिन बड़ा भी हो गया जिस दिन गरिमा स्यामा जी से मिलने आई थी उस दिन मैंक और मदू दोनों ही घर पर नहीं थे गरिमा आई और स्यामा जी से मिलकर चली गए जब स्याम को वो दोनों लाटे तब स्यामा जी थोड़ी उधास थे तब गरिमा ने पूछा क्या बात है मा क्यों परेशान हो रही ह तब स्यामा जी बोली आज गरिमा आई थी परिसान लग रही थी स्यामा जी की बास उनके मैंक बोला क्यों आपको ऐसा क्या लगा आपने पूछा रही उसकी बात सुन करके स्यामा जी ने लंबी सास भरते वे कहा कह रही थी दमा जी कोई छोटा मोटा बिजनस दुरू कर रहे हैं उसी में थोड़ी परिसान हो रही है पर क्या परिसानी है वो नहीं बताया कहीं ऐसा ना हो उसे पैसे की जरूरत हो और मेरे सामने बोल ही नहीं पाये हो मैंक और स्यामा जी अभी बात ही कर रहे थे कि मधू अपने कमरे में चली गए कुछ देर बाद मैंक कमरे में आया तो देखा मधू ने में पूरा कमरा बिखेर रखा था और पलन पर उदास होकर बैठी हुई थी ये देखकर मैंक ने कहा क्या हुआ मधू ये कमरा क्यों फैला दिया है और ऐसे उदास होकर क्यों बैठी हो उसकी बात सुनकर के मधू अपने आखों में आसू आते हुए बोली मेरे सोने का मंगर सूत्र नहीं मिल रहा है मैंने यहीं डेसिंग पर रखा हुआ था चोरी हो गई है जरूर मंगर सूत्र चोरी हो गई है ये क्या कह रही हो भला मंगर सूत्र घर में से बाहर कैसे जाएगा मैंने कहा तो मधू खड़े होते हुए बोली क्यों आपको नहीं पता कि दर सूत्र घर के बाहर कैसे जाएगा आज भी तो आपकी प्यारी गरिमा जीजी यहां पर आई हुई थे थोड़ा तो दिमाग लगाओ कि वो हमारे जाने के बाद ही क्यों आई जरूर वही मेरा मंगल सुत्र यहां से चुरा कर लेके गई है बस करो तुम जरा धंग से देखो यहीं कहीं होगा और तुम इतनी लापरवा कैसे हो सकती हो कि सोने का मंगल सुत्र को यहुँ डेसिंग पर रख कर चली गए भना सोने चाने की चीज कोई इस तरह से घर में खुला रखता है क्या मैंग ने मधू को डाटा तो मधू उल्टा मैंग को सुनाते वे बोली अपनी बहन के अपराद को मेरे सिर पर मटा लो उसे अपराद तो मेरी लापरवाही का नाम मत देना आज के बाद खबरदार जो इस घर में आई तो मैं ये घर छोड़ कर हमेशा के लिए चली जाओंगी अभी मधू और मैं घलड़ ही रहे थे कि स्यामा जी अरवाजी पर आग गई इन्होंने सब को सुन लिया वो मधू को समझाते हुए बोली पर गईमा तो इस कमरे में आई ही नहीं थी वो तो मेरे कमरे में आई थी और मेरे कमरे से ही चली गई थी भला वो क्यों चोरी करेगी अगर उसे पैसे की जरूरत थी तो वो मुझे मांग लेती मुझे नहीं पता अरे आपने पती के बैपार को सुरू करने के लिए पैसे की जरूरत होगी इसलिए वो मेरा मंगर सुत्र चुरा कर ले गई ताकि उसे बेच कर अपने पती का ब्यापार सुरू कर सके मधू अब स्यामा जी से भी उची आवाज में बात कर रहे थी उसकी ये बात सुनकर के स्यामा जी बोली चुप कर बहू कुछ भी बोले जा रही है मैं जानती हूँ मेरी बेटी ऐसी नहीं है केकर स्यामा जी अपने कमरे में चली गई उस दिन घर का मोहोल खराब ही रहा घर के ऐसे मोहोल और गरिमा पर लगे इलजाम के कारड स्यामा जी की तबियत अब थोड़ी खराब होने लगी थी उनकी ऐसी तबियत के कारड मैं ने गरिमा को भोन लगा दिया ताकि गरिमा आकर उसे मिल जाए तो उनकी तबियत में थोड़ा बहुत सुधार आये तब उसे पता चला कि गरिमा के पती ने एक छोटी सी फर्चूनर की दुकान खोली है मैंक ने बिन ये जाने की दुकान के लिए पैसे कहां से आये है सीधा सीधे गरिमा को सुनाना सुरू कर दिया जी जी मुझे आप से ये उमीर नहीं थी आप अपने ही घर में चोरी करेंगी शरम आने की बात है अपने आप ही भावी का मंगल सूत्र चुरा लिया और उसे बेच कर अपने पती की दुकान खुलवा दी आज के बाद इस घर के दरवाजे आप के लिए हमेशा के लिए बंध हैं अब कभी इस घर में कदम ही मत रखना उसकी बात सुनकर के गरिमा हकी बक्की रह गए उसने पताना भी नहीं चाहा के उसने अपने खुद के गहने गिरिवी रखे हैं पर मैंग सुनने ही नहीं रहा था, बिन गरिमा की बार सुने ही मैंग ने फोन रख दिया, मैंग इतने जोर जोर से फोन पर चिला रहा था कि आवाज स्यामा जी तक पहुच रहे थी, वह भी उसी कम्रें में आ गई, वो बार बार मैंग से कहती रहती कि गरिमा ऐसा नहीं है, तुझे कोई कलग फैमी हुई है, लेकिन मैं कुछ सुनने को तयार ही नहीं था, मा मधु हमेशा कहती थी कि गरिमा जी जी जब भी आती है, उसका कोई न कोई सामान गायख हो जाता है, पर मैं उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता था, लेकिन अब ये क्या मंगव सूत्र चोरी हो गई, उसके तीसरे दिन ही जीजा जी की दुकान खुल गई, इतनी जल्दी पैसे कहां से आ गए, हम भी अनाच खाते हैं, इतने अकल तो हमें भी है, कि ये समझ में ना आये की पैसे कहां से आ रहे हैं, आज के बाद जी जी यहां क अधम नहीं रखेंगी, सोच लेजिए आपको बेटा चाहिए या बेटी, स्यामा जी बाहर निकल कर दरवाजा खोड़ने के लिए आई, तो मधु उन्हें जबर जस्ती खीचती हुई उनके कमरे में ले गए, और दरवाजा बाहर से बंद कर दिया, आखिरकार था खाल कर गरिमा वापस आ गए, उसने मयंक को भी खूब फोन लगाया, लेकिन मयंक ने उसका फोन तक नहीं उठाया, ये बात उसके ससराल वालों को भी पता चल गए, आखिर उनकी मिनहत की कमाई को चोरी की कमाई समझ जी जा रही थी, ये बात उन्हें बहुत बुरी लगे, इस का करण से उन्होंने गरिमा को दो बारा माई की कभी नहीं जाने दिया, लेकिन इस सब के बाद स्यामा जी की तव्यत ज्यादा खराब होने लगी, थी उन्होंने इस बात का सदमा लग चुका था, कि उनकी बेटी का माई का हमेशा के लिए खत्म हो चुका है, अब उनकी पीना भी उन्होंने कम कर दिया था अब तो यह आलाम हो चुका था कि वो मुश्की से ही खड़ी हो पा रही थी और कई बार तो चक्कर खा कर गीज जाती थी एक दिन दोपार में जब मैंग ओफिस में जा था उस समय मधू अपने कमरे में थी इधर स्यामा जी को बहुत जोर से प्यास लगी थी लेकिन देखा तो जब में पानी ही नहीं था वो जैसे दैसे खुद को सम्हालती हुई रसोई की तरब जा रही थी कि अचानक मधू की हसी की आवाज आई दीरे अपने आपको घसीरते हो मधू के कमरे की तरब गई हो महा हो रही बातों को सुन कर वो चोग गई मधू किसी से पोन पर बात कर रही थी अरे मैंने तो इस नंद नाम के जंजर से ही छुटकारा पा लिया ठीक है बहुत पापड़ बेले है मैंने यहां तक की नाटक भी करना पड़ा अरे अपना सोने का मंगल सुत्र तक मुझे छिपाना पड़ा आखिन साबित करना पड़ा की चोरी नंद नहीं की है पर भगवान भी मेरा खुब साध्या दो दिन बाद ही जीजा जी ने दुकान खोल ली और मैं को ये यकीन हो गया की जीजा जी ने ही चोरी की है लेकिन अब मैं चेन की बंसी बजाती हुई सुनना था कि स्यामा जी के हाथ से जग छोट कर गिर गया जग की आवाज सुनकर के मधू जी अपना फोन बंद कर बाहर आई वहाँ स्यामा जी को खड़ा देख कर भी उसके चेहरे पर कोई सिकन तक नहीं था उसे हाथों को नचाते हुए कहा कैसे साबित करोगी आप आपके बेटे के सामने तो साबित हो चुका है कि आपकी बेटी चोर है वो तो आपकी बातों में आने वाला नही उसकी बात सुनकर के स्यामा जी गस खाकर गिर गई जब आप खुली तो अपने आपको उन्होंने अस्पताल में पाया मंग मयंक महीं था अचानक उसकी नजर मधू पर पड़ी उसकी तरब अपने कापती हाथों की उल्यों को दिखाते हुए अपनी लड़ खड़ाती जबान से स्यामा जी ब अचानक स्यामा जी को दिल का दोहरा पड़ा और वो उसी समय सोर के सिधार गई मयंक गरिमा को भी इस सब का जिम्मेदार मांता था इस कारण से उसके अंतिन दर्सन तक गरिमा को नहीं करने दिया गया अपनी मा के अंतिन दर्सन के लिए रोती भी लगती अपनी नन्द अचानक याद आते हुए मधु फूट फूट कर अपनी सास की तस्वीर के सामने रोने लगी मधु तुम रो मत जाने दो तुम्हारी भावी ने घर में आने नहीं दिया तो कोई बात नहीं ये घर तो है न तुम्हारा अचानक मैं की आवाज सुनकर मधु अपने आसु पोच पुक्सी तो उठी कि मैं को सब को सरसज बता दे कि उसने गरिमा के साथ क्या क्या किया है गर्मा बिलकुल बेवकुसूर है पर फिर याद आया कि माय का तो छूट ही चुका है कहीं ये सब सुनने के बाद मैं गुसा होकर उसे नपरत करने न लगे तो वो कहीं की भी नहीं रहेगी आखिर उसे चुप रहना ही ठीक समझा जो जैसा चल रहा है उसे वैसे चलने दिया पिछली बार लालच के पीछे सच को छुपा दिया गया कभी कभी सच भी धम तोड़ जाता है और यहां यह सब मधू के दिल में हमेशा के लिए दफन हो गया और आखिर में कुछ साल बात जब मधू की कैंसर से मोध हो गए तो उसे सच में मधू की मोध के साथ ही दम तोड़ दिया